मैं सुमं सोनी बोल रहा हूँ और मैं महादेबुक का ओनार हूँ यह रहे उसके डॉकुमेंट्स और यह मेरे आदार डॉकुमेंट्स हैं यह मेरा अधार काड है यह मेरा पैन काड है और यह मेरा पास्पोर्ट है और महादेबुक का ओनार मैं ही हूँ यह आपको डॉकुमेंट्स दिखा दिया है मैंने और 2021 में इसको मैंने चालू किया था यह उसका पूरा डॉकुमेंट्स है मेरा गेंबलिंग का काम बहुत अच्छे से चलने लगा था फिर बिलाई में और यह तो बहुत चोटे से काम चालू हुआ था उसके बाद धिरे-धिरे काम बढ़ता गया, अब काम बढ़ता गया, उसके बाद हमारा लाइफटाल भी चेंज होता गया, क्योंकि पैसा बहुत आ रहे थे, तो सब नोटिस करने लगे, मतलब जो आसपास के लोग हैं, वो लोग नोटिस करने लगे, धिरे-धिरे बात उपर तक गया, तो फिर कंप्लेन वगएरा भी होने लगा, तो फिर ऐसा हुआ कि अब प्रोटेक्शन का जब बहुत जरूरत था हमको, क्योंकि लड़के भी अंदर हो रहे थे कुछ-कुछ, तो उसके बाद मुझे पता चला वर्मा जी के बारे में, फिर मैंने उनसे मीटिंग की, फिर मुझे समझ लो हफ्ता वसूली वाला काम चालू हो गया, अब वर्मा जी से मैंने मीटिंग किया, तो फिर उनसे बात और यह हुआ कि अब उनको मुझे हर महेना दस लाख रुपए देना है, तो वो भी ओके हो गया, अब हर महेना मैंने उनको दस लाख रुपए देना चालू कर दिया, तो काम बढ़ी है, चलने लगा मेरा, पैसा भी कमा रहे थे हम सब कुछ उक्के था, उसके कुछ दिन बा बाहर निकली नहीं रहे हो लोग, तो वो बोले कि चलो करते हैं कुछ, फिर उसके बाद भी लड़के नहीं चुटे, फिर मैंने वापिस कॉल किया उनको, तो वो बोले कि भीया लगता भी अहां से एक काम नहीं होगा, मैं चलो आपको किस से मिलवाता हूं, ऐसा करके बोले बाहर निकल लगता है, तो वो मेरको लेके गए, साथ में लेके गए, राइपूर, मैं बोले कि चलो अब मिलवाता हूं, हम गए साथ में वहां पर सीम सर और बिट्टू भीया से हमारा मीटिंग हुआ, यह चीज का मैंने पुरा अपना लिख के दे दिया है, उसमें रिटर का डील हुआ, हर चीज का स्टेटमेंट मैंने दे दिया अपने रिटर्न डोकुमेंट में, मैं सेप्टेंबर 2020 में दुबई आया, जैसा कि मेरा मीटिंग हुआ था सीम साप से, तो उन्होंने बोला था कि दुबई जाओ, अपना काम बढ़ाओ, अवां मीटिंग करो जाके तो मैं गया और मीटिंग भी हुआ मेरा कही लोगों से, तो दो लोग के साथ मेरा यहां बिजनस भी सेट हो गया, और अच्छा का सा काम भी बढ़ने लगा, सब कुछ हो के चलने लगा, जैसा सीम साप बोले थे, सब बढ़िया हो गया, उसके बाद मुझे यहां दो लोग म मिला उनका यहां कंश्रक्शन का काम था, तो मैंने सोचा मैंने भी काम चालू कर लेता हूं, अच्छा काम है यह चीज, तो मैंने उन्हें अपना पर्सनल अडवाइजर रख लिया, यह काम पे, कंश्रक्शन के काम पे, अब इसके बाद हुआ यह एक ही, फेमस यह लोग हो बुक को, और फेमस यह लोग हो रहे हैं, बताओ, ऐसा थोड़ी होता है, ठीक है उनको आशिरवाद नहीं था सियम साप का, इसलिए उनको वो फेमस हो गए, यह गलत बात है न, इस चीज का बूरा लगता है बहुत जादा, एक बात बता रहा हूं आपको, हमारे सियम साप क एक आदत है, भगेल जी का, कि वो कुछ दिन में पल्टी मार देते हैं, और ऐसा मिर साथ हुआ है, जब उन्होंने मुझे दुबाई भेजा, कि वहाँ जाके अपना काम सेटल करो, लोगों से मिलो, तो मैं गया मिला भी और मेरा काम भी बहुत अच्छा सेट हो गया, उसके जाता हूँ, परिशान हो रहा हूँ, तो वापिस मैंने वर्मा जी को फोन लगाया, तो बोले कि चलो ठीक, आप भिलाई आजाओ, आपका मीटिंग कराते वापिस से, अब मैं डर से पहुंच गया है भिलाई, कि लोग बाहर आ जाएंगे करके, तो वर्मा जी से मैं मिलने गया, वर्मा जी और गिरिश्तिवारी मुझे मिले रहएपुर एरपोर्ट रोड पे, वो फिर लेके गया, वर्मा जी तो वहीं उतर गया, फिर गिरिश्तिवारी मुझे लेके गया, हमारे उस समय के SPA प्रशान तक डवाल जी, उन से जाके मेरा मीटिंग कराया, अब मैं उनको अपना प्रॉब्लम पूरा शेयर किया, तब वो फोन गुमाए, उसके बाद वो बात किये, लौड स्पिकर में था फोन, तो सीधा-सीधा आवास तो समझ आई रहा था हमारे भगेल जी का यह आवास था हो, तो पूरा प्रॉब्लम बताने के बाद उन्होंने वहां स पाया, एकदम मुह अदास्ता हो गया, तो मैंने यही बोला कि सर, हम तो छोटे आदमी है, आप बताओ क्या करना है, जैसा बोलोगे हम वशा करेंगे, तो बस वो यही बोले कि ठीक है, आप प्रसान जीसे बात कर लो, वो आपको बता देंगे क्या कैसे करना है, तो थीक है स सबकुछ रिटर्न स्टेट्मेंट में क्या मैंने किसको दिया है, कैसे दिया है, किसके सोर्स से दिया है, हर कुछ लिखा हुआ है, अब इत्ता पैसा देने के बाद भी मेरा काम बढ़नी रहा है, अंदर ओरें लोग, तो क्या मतलब, पुरा फस गयो मैं पोलिटिकल सिस्ट के अंदर यार, तो प्रसान तक रवाल जी के, जब मेरा मीटिंग हुआ, उसके बाद से मैंने अब तक 508 करोड रुपे दे चुका है, हमारे भगेल साब, बिट्टू भीया और उनके जो लोग हैं, उनको मैंने 508 करोड रुपे दिया है, उसके बाद भी मेरा काम नहीं हो हो रहा है, मेरे काम में डिश्टर्बंस हो रहा है, इतना ज्यादा, मैं इतना परिशान हो गया हूँ यह सिस्टम से, अब क्या करूँ समझ नहीं आता है, जब अरजस्ति का मेरे उपर ED का करवाई चालू हो गया है, अब ऐसा-इसा कुछ होगा मेरे साथ इतना पैसा देने के बाद भी तुम्हें क्या करूँ बताओ, अब बस मेरा यही लाश्ट रिक्वेस्ट है हमारे इंडियन गवर्मेंट से, कि वो बस इतना हेल्प कर दे मेरी, कि मैं अब हस चुक हूँ इस पॉलिटिकल सिस्टम में, मैं इससे बहार निकलना चाहता हूँ, और आपको जैसा इविडेन्स यहें, जैसा प्रूफ चाहिए, मैंने जैसे जैसा पैसा उनको दिया है, हर चीज़ का मेन पर ड्र पास आड़ि प्रूफ हर चीज एक एक चीज़ पढ़ा हूआ है, तो मैं जही चाहता हूँ बस मेरा है वाहाँ मेरा हल्प कर दीजिए, Vahasy, मैं भी इंडिया जाना चाहता हूं वापिस मुझे डर लगता है यहां से इंडिया जाने में मैं वहां जाना चाहता हूं वापिस वही रहना चाहता हूं लेकिन मीरा help कीजिये यही request मेरा इंडियन गववर्मेंट से है